हेलो दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और मेरे क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज की क्लास में हम Bihar Current Affairs वार्षिकांक एडुटेरिया का न्यू बुक में दिया गया चैप्टर बिहार संपादकीय समाचार का आज Part 02 है। तो चलिए शुरू करते हैं। टॉपिक है ग्रीन बजट 2024-25। बिहार 2020-21 में ग्रीन बजटिंग की प्रक्रिया शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य था। बिहार 2020-21 में ग्रीन बजटिंग की प्रक्रिया शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य था। बिहार में 2.25 हेक्टेयर या इससे अधिक क्षेत्रफल वाले 4526 के आसपास आर्द्र भूमि है। भारतीय वन सर्वेक्षण के अनुसार बिहार में 13,896 वर्ग किलोमीटर का व्यापक वन क्षेत्र है, जो इसके भूमि क्षेत्र का 14.75% है। वन कार्बन मुख्य रूप से मिट्टी और मृत पेड़ और मृत पौधों में पाया जाता है, जो 2021 में 56.88 मिलियन टन था। मृदा कार्बनिक कार्बन एसओसी में कार्बन की अधिकतम मात्रा, जो 2021 में बिहार के कुल वन कार्बन पूल का 63.1% है। राज्य का वार्षिक भूजल पुनर्भरण 33.96 मिलियन क्यूबिक मीटर है, जिसमें 2023 के दौरान 44.76 निष्कर्षण दर है। बिहार राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड BSPCB ने वर्ष 2070 तक राज्य को कार्बन न्यूट्रल बनाने के लिए UNEP के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। BSPCB राज्य के 23 जिलों में 35 सतत परिवेश वायु गुणवत्ता निगरानी CAAQMS के माध्यम से परिवेशी वायु गुणवत्ता की निगरानी करता है। बिहार देश का पहला राज्य है जो IIT Kanpur के सहयोग से स्वदेशी तकनीक का उपयोग करके ग्रामीण क्षेत्रों में ब्लॉक स्तर पर परिवेशी वायु गुणवत्ता की निगरानी करता है। पश्चिमी चंपारण जिले में हाथी बचाव और पुनर्वास केंद्र की स्थापना की गई है।
ग्रीन बजट 2024-25 प्रावधान। वित्त वर्ष 2024-25 में ग्रीन बजट के लिए कुल आवंटन तेरह हजार आठ सौ तेईस दशमलव उनचालीस करोड़ रुपए होने का अनुमान है। राज्य के सकल घरेलू उत्पाद में ग्रीन बजट का हिस्सा एक दशमलव बयालीस प्रतिशत है, जबकि 2024-25 में राज्य के कुल बजट में ग्रीन बजट का हिस्सा चार दशमलव छियानवे प्रतिशत था। बिहार में ग्रीन बजट का प्रदर्शन 2024-25 वर्ग योजनाओं की संख्या ग्रीन बजट कुल हरित बजट करोड़ रुपया। ए पूरी तरह समर्पित 90 से 100 प्रतिशत 90 योजनाओं की संख्या छः हजार पाँच सौ चौदह दशमलव आठ करोड़ रुपए। बी बहुत उच्च महत्व 75 से 90 प्रतिशत योजनाओं की संख्या 22 कुल हरित बजट एक सौ अड़तालीस दशमलव सतहत्तर करोड़ रुपए। सी उच्च महत्व 50 से 75 प्रतिशत उनचालीस योजनाओं की संख्या कुल बजट तीन हजार सात सौ उनसठ दशमलव बासठ करोड़ रुपए। डी मध्यम महत्व 25 से 50 प्रतिशत 49 योजनाओं की संख्या एक हजार नौ सौ सतासी दशमलव निन्यानवे करोड़ रुपए। ई कम महत्व 5 से 25 प्रतिशत अड़सठ योजनाओं की संख्या बारह सौ सड़सठ दशमलव पंचानवे करोड़ रुपए। एफ सीमांत महत्व 5 प्रतिशत तक योजनाओं की संख्या 13 कुल हरित बजट एक सौ चौवालीस दशमलव अंठानवे करोड़ रुपए कुल दो सौ इक्यासी कुल बजट तेरह हजार आठ सौ तेईस दशमलव उनचालीस करोड़ रुपए कुल बजट है। राज्य हरित बजट 2024-25 को निम्न रूप में बांटकर प्राथमिकता दी गई है। हरित अवसंरचना चौबीस दशमलव पैंसठ प्रतिशत, प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन उन्नीस दशमलव चौबीस प्रतिशत, हरित अर्थव्यवस्था और पर्यावरण चौदह दशमलव तिरासी प्रतिशत, सतत भूमि उपयोग चौदह दशमलव तीन, जलवायु परिवर्तन शमन दस दशमलव बिरासी प्रतिशत, स्वच्छता और अपशिष्ट प्रबंधन छः दशमलव इकसठ प्रतिशत, वायु और जल प्रदूषण छः दशमलव एक प्रतिशत, जैव विविधता और पारिस्थितिकी संरक्षण तीन दशमलव इक्यासी प्रतिशत। बाल कल्याण बजट 2024-25। बिहार में 2013-14 से बाल बजट की शुरुआत हुई। पिछले 10 सालों में यानी 2013-14 से 2022-23 के बीच बच्चों पर होने वाले खर्च में सालाना 20.50 प्रतिशत की दर से बढ़ोतरी हुई। सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम से बच्चों के लिए कुछ संकेतन। संकेतन पुरुष और महिला। शिशु मृत्यु दर पुरुष 26, महिला 29। शिशु मृत्यु दर पुरुष 26, महिला 29। सकल नामांकन अनुपात 2021-22 एक से आठ, पंचानवे दशमलव एक, महिला संतानवे दशमलव चार। सकल नामांकन अनुपात 2021-22 नौ से दस, तिरसठ दशमलव एक पुरुष और महिला छियासठ दशमलव आठ। सकल नामांकन अनुपात 2021 से 22 ग्यारह से बारह, पैंतीस दशमलव छः पुरुष, छत्तीस दशमलव दो महिला। प्राथमिक स्तर पर ड्रॉप आउट दर 2021-22 जीरो महिला जीरो पुरुष। उच्च प्राथमिक स्तर पर ड्रॉप आउट दर 2021 से 22 चार दशमलव जीरो पुरुष, पाँच दशमलव दो महिला। प्रमुख उपलब्धियाँ। प्रमुख उपलब्धियाँ। बिहार में शिशु मृत्यु दर में उल्लेखनीय गिरावट आई है, जो 2015 में 42 प्रति हजार जीवित जन्मों से घटकर 2020 में 27 प्रति 1000 जीवित जन्मों पर आ गई है। बिहार में बाल मृत्यु दर में अप्रत्याशित गिरावट आई है, जो 2015 में बारह दशमलव जीरो प्रति एक हजार जीवित जन्मों से घटकर 2020 में छः दशमलव नौ प्रति हजार जीवित जन्मों पर आ गई है।
बिहार में 12 से 23 महीनों की आयु के बच्चों के पूर्ण टीकाकरण कवरेज ग्यारह दशमलव छः प्रतिशत एन एफ एच एस दो उन्नीस सौ अंठानवे से निन्यानवे से बढ़कर दो हज़ार उन्नीस बीस में एन एफ एच एस फाइव में इकहत्तर प्रतिशत हो गया है, जो उनसठ दशमलव चार प्रतिशत अंकों की वृद्धि है। बच्चों में बौनापन दो हज़ार पाँच छः एन एफ एच एस तीन में पचपन दशमलव छः प्रतिशत से बारह दशमलव सात प्रतिशत अंक घटकर दो हज़ार उन्नीस बीस में एन एफ एच एस फाइव में बयालीस दशमलव नौ प्रतिशत हो गया है। एन एफ एच एस के आंकड़ों के अनुसार पाँच वर्ष से कम आयु के कम वजन वाले बच्चों की संख्या दो हज़ार पंद्रह सोलह एन एफ एच एस चार में फोर्टी थ्री दशमलव नौ प्रतिशत से घटकर दो हज़ार उन्नीस बीस एन एफ एच एस फाइव में इकतालीस प्रतिशत हो गई है, जो दो दशमलव नौ प्रतिशत अंकों की गिरावट है। प्राथमिक और उच्च प्राथमिक को मिलाकर कुल नामांकन एक सौ नब्बे दशमलव तेईस लाख रहा, जिसमें सत्तानवे दशमलव उनचास लाख लड़के और बानवे दशमलव तिहत्तर लाख लड़कियां हैं। प्राथमिक स्तर अधिकतम आयु समूह चौदह वर्ष पर लैंगिक स्तर दो हज़ार पंद्रह सोलह में सात दशमलव उनतीस लाख से घटकर दो हज़ार बाईस तेईस में चार दशमलव छिहत्तर लाख हो गया। प्राथमिक स्तर पर ड्रॉप आउट दर शून्य हो गई है, जिसका अर्थ है कि वर्तमान में सभी छात्र प्राथमिक शिक्षा पूरी कर रहे हैं। उच्च प्राथमिक में ड्रॉप ड्रॉप आउट में दो हज़ार पंद्रह सोलह में बयालीस दशमलव दो प्रतिशत से उनचास दशमलव चार प्रतिशत अंकों की गिरावट आई है, जो दो हज़ार बाईस तेईस में दो दशमलव सतहत्तर प्रतिशत हो गई है। माध्यमिक स्तर पर भी दो हज़ार पंद्रह सोलह और दो हज़ार बाईस तेईस के बीच गिरावट चालीस प्रतिशत अंकों की है। दो हज़ार बाईस तेईस में पिछले रुझान को बदलते हुए उच्च प्राथमिक और माध्यमिक स्तर पर लड़कियों के ड्रॉप आउट लड़कों की तुलना में कम है।
छात्रों को आपदा प्रबंधन गतिविधियों के लिए विभिन्न पहलुओं से अवगत कराने के लिए 11 नवंबर 2022 शिक्षा दिवस को बैगलेस सेफ सैटरडे की अवधारणा शुरू की गई थी। अक्टूबर 2022 से अक्टूबर 2022 से सभी सरकारी प्राथमिक विद्यालयों में मासिक अभिभावक शिक्षक बैठकें पीटीएम शुरू की गई। बाल बजट एक नज़र। बच्चों पर कुल व्यय बीस दशमलव पाँच प्रतिशत की वार्षिक दर से बढ़कर वर्ष 2022-23 में सैंतालीस हजार आठ सौ सैंतालीस दशमलव छः करोड़ रुपए हो गया है। इन वर्षों में औसतन बाल विकास पर व्यय का हिस्सा कुल राजस्व राज्य बजट का 16 प्रतिशत रहा। इसी अवधि में बच्चों की प्रति व्यक्ति व्यय 2013 से 14 में पंद्रह सौ उनसठ रुपये से पाँच दशमलव नौ गुना बढ़कर वर्ष 2022-23 में नौ हज़ार एक सौ इकतीस रुपये हो गया। वर्ष 2022-23 में कुल राज्य बजट में बच्चों का हिस्सा बीस दशमलव छः प्रतिशत रहा। बाल बजट योजनाओं का वितरण 2024-25 स्थापना एवं प्रतिबद्ध व्यय 50 प्रतिशत, राज्य योजना 11 प्रतिशत, केंद्र प्रायोजित योजनाएं प्लस केंद्र क्षेत्र योजना उनचालीस प्रतिशत। दो हज़ार चौबीस पच्चीस के लिए शीर्ष विभागों का आवंटन। शिक्षा विभाग शिक्षा विभाग तैंतालीस हजार तीन सौ चौंसठ दशमलव सत्तर करोड़ रुपए, पंचायती राज चार हजार तीन सौ दशमलव छियासी करोड़ रुपए, समाज कल्याण तीन हजार एक सौ छिहत्तर दशमलव चौरानवे करोड़ रुपए। आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना में बिहार का प्रदर्शन। राज्य में सामाजिक आर्थिक जाति जनगणना 2011 के डाटाबेस के आधार पर चयनित परिवारों को सरकारी एवं सूचीबद्ध निजी अस्पतालों में पाँच लाख रुपए तक प्रति वर्ष प्रति परिवार निःशुल्क चिकित्सा सुविधा उपलब्ध कराई जा रही है। इस योजना का मुख्य उद्देश्य गरीब परिवारों को संस्थागत इलाज के माध्यम से उच्च गुणवत्ता की चिकित्सा उपलब्ध कराना है।
योजना का क्रियान्वयन बिहार स्वास्थ्य सुरक्षा समिति द्वारा किया जा रहा है। जनवरी 2024 तक राज्य में कुल चालीस दशमलव पचपन लाख परिवारों के छियासी दशमलव उनसठ छियासी दशमलव उनसठ लाख व्यक्तियों को आयुष्मान कार्ड निर्गत किया जा चुका है। राज्य में कुल 607 सरकारी एवं 344 गैर सरकारी गैर सरकारी अस्पताल अर्थात कुल नौ सौ इक्यावन अस्पताल सूचीबद्ध किए जा चुके हैं। पात्र लाभार्थियों को निःशुल्क आयुष्मान कार्ड बनाने हेतु कॉमन सर्विस सेंटर, वसुधा केंद्र, कार्यपालक सहायक, पंचायती राज विभाग एवं जीविका दीदियों का सहयोग लिया जा रहा है। जीविका बजट 2024-25 में किए गए नए प्रावधान। बिहार सरकार की महत्वाकांक्षी परियोजना जीविका बिहार में महिलाओं के विकास, सशक्तिकरण एवं ग्रामीण गरीबी के उन्मूलन हेतु कार्यरत है। जीविका द्वारा अब तक कुल दस दशमलव सैंतालीस लाख स्वयं सहायता समूहों का गठन किया गया है, जिसके अंतर्गत एक करोड़ तीस लाख से अधिक परिवारों को समूह में समूह से जोड़ा गया है। वित्त वर्ष 2024-25 में एक दशमलव तीन लाख नए समूह का गठन किया जाएगा। वित्त वर्ष 2024-25 में जीविका को डेढ़ सौ करोड़ रुपए की आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। वित्त वर्ष 2024-25 में एक लाख एक करोड़ चार लाख एक करोड़ चार लाख जीविका दीदियों को बीमा से आच्छादित करने का लक्ष्य है। वित्त वर्ष 2024-25 में जीविका दीदियों द्वारा लगभग 2000 नए ग्राहक सेवा केंद्र खोले जाने का लक्ष्य है। स्वास्थ्य विभाग के साथ अभिसरण कर अब तक कुल एक सौ चौरानवे जीविका दीदी की रसोई का संचालन किया जा रहा है। वित्त वर्ष 2024-25 में 50 नए जीविका दीदी की रसोई खोलने का लक्ष्य है। कोइलवर एवं गोरौल में जीविका दीदी की सिलाई घर संचालित है, जिसमें 700 जीविका दीदियां कार्य कर रही हैं। जीविका द्वारा वित्त वर्ष 2024-25 में पैंतीस हजार युवाओं को प्रशिक्षित कर उन्हें नियोजित स्वनियोजित करने का लक्ष्य है।
जीविका द्वारा राज्य से बाहर दो केंद्र बिहार प्रवासी संस्थान केंद्र दिल्ली एवं बेंगलोर में स्थापित किया गया है। जीविका दीदियां द्वारा अब तक तीन दशमलव उनचालीस करोड़ पौधारोपण किया गया है। नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के सहयोग से जीविका दीदियां सोलर लैंप निर्माण का प्रशिक्षण प्राप्त कर सोलर लैंप चला रही है। गया जिले में जे वायर्स कंपनी की स्थापना की गई है, जो इस उद्यम को संचालित कर रही है। ग्रामीण परिवारों के बच्चों को शिक्षा प्राप्त करने हेतु समुचित सहयोग प्रदान कराने एवं करियर निर्माण के संबंध में सही मार्गदर्शन उपलब्ध कराने के उद्देश्य से जीविका द्वारा बिहार के 32 जिलों के 100 प्रखंडों में जीविका लाइब्रेरी की स्थापना की गई है। बिहार के 32 जिलों के 100 प्रखंडों में जीविका लाइब्रेरी की स्थापना की गई है। जल जीवन हरियाली अभियान को मिलने वाले पुरस्कार। दुबई में संपन्न कोप 28 सम्मेलन में जल जीवन हरियाली अभियान को वैश्विक स्तर पर सराहना। चतुर्थ राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 में सर्वश्रेष्ठ राज्यों की श्रेणी में तृतीय पुरस्कार मिला। बीसवें C S I E governance पुरस्कार में परियोजना श्रेणी में अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस प्राप्त हुआ। टीबी मुक्त पंचायत का शुभारंभ। 12 मई 2023 को टीबी मुक्त पंचायत का शुभारंभ किया गया, जिसके तहत प्रत्येक प्रखंड से दो दो पंचायत को टीबी मुक्त करने का लक्ष्य रखा गया है। विश्व यक्ष्मा दिवस 2023 के अवसर पर बनारसी में आयोजित वाराणसी में आयोजित वन वर्ल्ड टीबी समिट में यक्ष्मा उन्मूलन कार्य में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले मुजफ्फरपुर एवं समस्तीपुर जिला को स्वर्ण पदक, सिवान को रजत पदक तथा पूर्णिया एवं सारण को कांस्य पदक से सम्मानित किया। बिहार राज्य पुल निर्माण निगम अंतर्गत चल रही प्रमुख मेगा परियोजनाएं।
छपरा शहर में गांधी चौक से नगर पालिका चौक तक डबल डेकर फ्लाईओवर का निर्माण कार्य, लागत चार सौ ग्यारह दशमलव इकतीस करोड़ रुपए। पटना जिला अंतर्गत कारगिल चौक गांधी मैदान से science college via PMCH Ashok Rajpath में डबल डेकर एलिवेटेड कॉरिडोर का निर्माण कार्य, लागत 422 करोड़ रुपए। रोहतास जिला अंतर्गत सोन नदी पर पंडुका के पास पहुंच पथ सहित दो लेन उच्च स्तरीय आरसीसी पुल का निर्माण, लागत दो सौ दस दशमलव तेरह करोड़ रुपए। भागलपुर भागलपुर जिला अंतर्गत अगवानी घाट अगवानी घाट सुल्तानगंज गंगा सेतु परियोजना के चार लेन पहुंच पथ का विस्तारित निर्माण कार्य, लागत दो सौ नौ दशमलव बत्तीस करोड़ रुपए। गंडक नदी पर सत्तर घाट पुल के अतिरिक्त वाटरवे का निर्माण कार्य किया जा रहा है। भारत रत्न कर्पूरी ठाकुर। सौवें जन्म वर्ष की पूर्व संध्या पर भारत सरकार ने स्वर्गीय श्री कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न से सम्मानित करने की घोषणा की। इनके बारे में इनका जन्म 24 जनवरी 1924 को पित्तोजिया गांव, अब कर्पूरी ग्राम, समस्तीपुर में हुआ और 17 फरवरी 1988 को उनका निधन हो गया। जननायक के नाम से लोकप्रिय और सामाजिक न्याय के प्रबल समर्थक रहे। सोशलिस्ट पार्टी के उम्मीदवार के रूप में उन्होंने उन्नीस सौ बावन में ताजपुर विधानसभा सीट से जीत हासिल की। दो बार बिहार के मुख्यमंत्री के रूप में कार्य किया। 22 दिसंबर 1970 से 2 जून 1971 तक संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी से, 24 जून 1977 से 21 अप्रैल 1979 तक जनता पार्टी से। 1977 में थोड़े समय के लिए वो वे सांसद भी बने। 5 मार्च उन्नीस सौ सड़सठ से 28 जनवरी 1968 तक बिहार के शिक्षा मंत्री के रूप में भी कार्य किया और मैट्रिक परीक्षा में अंग्रेजी को अनिवार्य विषय के रूप से हटा दिया।
उन्होंने 1970 में बिहार में पूर्ण शराबबंदी लागू किया। कर्पूरी ठाकुर फार्मूला ने 1978 में 26 प्रतिशत आरक्षण प्रदान किया, जिसमें ओबीसी को 12 प्रतिशत हिस्सा मिला। ओबीसी के नीचे आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों को 8 प्रतिशत, महिलाओं को 3 प्रतिशत और उच्च जाति के गरीबी गरीबों को 3 प्रतिशत हिस्सा मिला। भारत रत्न के बारे में भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान। भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। स्थापना 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन। किसी विशेष वर्ग में वार्षिक पुरस्कारों की संख्या अधिकतम तीन तीन तक सीमित है। लेकिन इस वर्ष पाँच व्यक्तियों को भारत रत्न दिया गया। इनमें ये शामिल हैं Karpoori Thakur, Lal Krishna Advani, Chaudhary Charan Singh, PV Narasimha Rao, M S Swaminathan. पुरस्कार में कोई आर्थिक अनुदान नहीं दिया जाता। मानव प्रयास के किसी भी क्षेत्र में असाधारण सेवा या उच्चतम स्तर के प्रदर्शन के लिए पुरस्कार दिया जाता है। उन्नीस सौ चौवन में पहले प्राप्तकर्ता सी राजगोपालाचार्य, सर्वपल्ली राधाकृष्णन और सीवी रमन थे। कर्पूरी ठाकुर भारत रत्न पाने वाले 49 व्यक्ति हैं। कर्पूरी ठाकुर भारत रत्न पाने वाले 49 व्यक्ति हैं। विशेष राज्य श्रेणी का दर्जा। बिहार के झंझारपुर से सांसद रामप्रीत मंडल संसद में बिहार के लिए विशेष राज्य का दर्जा का मांग हाल ही में उठाया, लेकिन 2024-25 बजट में केंद्र सरकार ने वित्त आयोग का हवाला देते हुए भविष्य में बिहार, आंध्र प्रदेश राज्य को विशेष राज्य का दर्जा देने से मना कर दिया है। विशेष राज्य श्रेणी को 1969 में पाँचवें वित्त आयोग की सिफारिश पर पेश किया गया था। यह राज्यों के विकास में सहायता के लिए केंद्र सरकार राष्ट्रीय विकास परिषद द्वारा दिया गया एक वर्गीकरण है। विशेष राज्य के लिए मानदंड पहाड़ी और कठिन इलाका, कम जनसंख्या घनत्व या जनजातीय आबादी का बड़ा हिस्सा, अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं के समीप रणनीतिक स्थान।
आर्थिक एवं ढांचागत पिछड़ापन, राज्य के वित्त की गैर व्यवहारिक प्रकृति। नोट पॉइंट उपयुक्त मानदंड गाडगिल फॉर्मूला पर आधारित है। विशेष राज्य के लाभ। केंद्र प्रायोजित योजना में आवश्यक धनराशि का 90 प्रतिशत केंद्र वहन करता है। खर्च न किया गया पैसा लैप्स नहीं होता और अगले वित्त वर्ष में चला जाता है। राज्य को अन्य महत्वपूर्ण रियायतें भी प्रदान की जाती है, जैसे कॉरपोरेट टैक्स, कस्टम ड्यूटी आदि में रियायत। केंद्र के सकल बजट का लगभग 30 प्रतिशत भी उनके पास जाता है। वर्तमान एस सी एस राज्य अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय, असम, सिक्किम, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और तेलंगाना राज्य। नोट पॉइंट चौदहवें वित्त आयोग की सिफारिशों के बाद विशेष राज्य का अस्तित्व समाप्त हो गया। चौदहवें वित्त आयोग ने कर हस्तांतरण के माध्यम से ऐसे राज्यों के संसाधन अंतर को 30 प्रतिशत से बढ़ाकर 42 कर प्रतिशत करने का भी सुझाव दिया। कृषि रोड मैप फोर। कृषि रोड मैप फोर कृषि के समग्र विकास के लिए राज्य सरकार द्वारा 1 अप्रैल 2023 को चौथा कृषि रोड मैप लागू किया गया। इसकी अवधि 31 मार्च 2028 तक है। इस अवधि में राज्य सरकार कृषि से जुड़े विकास कार्यों पर लगभग एक दशमलव बासठ लाख करोड़ रुपए खर्च करेगी। बिहार के लिए चतुर्थ कृषि रोड मैप 2023 से 28 का शुभारंभ माननीय राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू द्वारा 18 अक्टूबर 2023 को किया गया। चौथे कृषि रोड मैप में 12 विभागों को सम्मिलित किया गया है। चौथे कृषि रोड मैप में 12 विभागों को सम्मिलित किया गया है। चौथे कृषि रोड मैप के तहत कृषि के आधुनिक की आधुनिकीकरण पर ध्यान दिया जाएगा। राज्य में ही बेहतर गुणवत्ता वाले बीज का विकास कराया जाएगा। फसल अवशेष प्रबंधन वाले यंत्रों का निर्माण भी किया जाएगा। मोटे अनाज की खेती को बढ़ावा दिया जाएगा।
चतुर्थ कृषि रोड मैप में दलहन, तेलहन एवं पोषक अनाज के विकास पर विशेष बल दिया जाएगा। इसके लिए राज्य में दलहन एवं तेलहन विकास मिशन का आधुनिक कृषि यंत्रों को बढ़ावा देने के लिए विशेष कस्टम हायरिंग सेंटर की स्थापना की जाएगी। कृषि के सर्वांगीण कृषि के सर्वांगीण विकास के साथ किसानों की आमदनी बढ़ाने पर विशेष ध्यान रहेगा। चौथे कृषि रोड मैप के तहत विभाग प्राकृतिक वन भूमि पर 350 लाख पौधे का रोपण, एक लाख हेक्टेयर में मृदा जल संरक्षण तथा 1500 हेक्टेयर मीटर जल संचय क्षमता की गार्डन ट्रेंच निर्माण का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। इस समयावधि में प्राकृतिक वन भूमि सहित प्राकृतिक वनों के बाहर करीब 20 करोड़ पौधों को लगाया जाएगा। टिश्यू कल्चर आधारित पौधशालाओं की स्थापना की जाएगी। कृषि रोड मैप में निर्धारित कार्यक्रमों के प्रभावी कार्यान्वयन के फलस्वरूप वर्ष 2011 से 12 में चावल, वर्ष 2012 से 13 में गेहूं, वर्ष 2015 से 16 में मक्का मोटे अनाज, वर्ष 2016-17 में मक्का मोटे अनाज तथा वर्ष 2017-18 में गेहूं के उत्पादन एवं उत्पादकता में उल्लेखनीय उपलब्धि के लिए भारत सरकार द्वारा राज्य को कुल पाँच कृषि कर्मण पुरस्कार दिया गया है। नोट पॉइंट कृषि रोड मैप वन 2008 से 12, कृषि रोड मैप टू 2012 से 17, कृषि रोड मैप थ्री 2017 से 23। जन सुराज अभियान 2 अक्टूबर 2022 को महात्मा गांधी के 2 अक्टूबर 2022 को महात्मा गांधी के एक जयंती पर पश्चिम चंपारण के भीतिहरवा आश्रम से प्रशांत किशोर ने हजारों लोगों के साथ पद यात्रा की शुरुआत कर जन सुराज अभियान का आगाज किया। बिहार में सामाजिक एवं राजनीतिक बदलाव के लिए ये यात्रा अभी तक पैंसठ सौ किलोमीटर चल चुका है और आगे भी अग्रसारित है।
इस दौरान यात्रा पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, शिवहर, मुजफ्फरपुर, सारण, सिवान, गोपालगंज, वैशाली, समस्तीपुर, सीतामढ़ी, खगड़िया, सहरसा, सुपौल, मधेपुरा से होते हुए अभी पूर्णिया में चल रहा है। 2 अक्टूबर 2024 को जन सुराज अभियान का दल के रूप में गठन किया गया, जिसमें बिहार के एक लाख से अधिक जनता वेटनरी कॉलेज ग्राउंड में उपस्थित रहे, जिसका आधिकारिक नाम जन सुराज पार्टी है। इसके प्रथम अध्यक्ष के रूप में दलित समाज से आने वाले भारत के पूर्व रासायनिक मनोज भारती मधुबनी मनोज भारती का चयन किया गया। जन सुराज दल के रूप में देश की पहली ऐसी पार्टी है जिसने अपने संविधान में राइट टू रिकॉल रखा है, जिसके तहत अगर चुनाव जीतने के बाद सदस्य भ्रष्टाचार करेगा तो उसे वापस बुला लिया जाएगा। दल के उम्मीदवार का चयन अमेरिकन सिस्टम के तहत जनता द्वारा सीधे किया जाएगा। प्रशांत किशोर सासाराम के कोनार गांव में रहने वाले हैं। पटना साइंस कॉलेज से पढ़ाई की और इस दौरान कैवेंडिश छात्रावास में रहते हैं। आगे चलकर यूएन के लिए पब्लिक हेल्थ पर करीबन 10 वर्ष काम किया। वर्ष 2012 में गुजरात के विधानसभा चुनाव के दौरान नरेंद्र मोदी के राजनीतिक सलाहकार रहे। यहीं से उन्होंने चुनाव प्रबंधन कार्य की शुरुआत की। पहले 2012 में सीएजी संस्था बनाया, फिर 2015 में आईपीएसी बनाया, जिसका निर्माण चुनाव प्रबंधन के लिए किया। इसके बाद कई राजनीतिक दल के सलाहकार रहे, जैसे 2014 में लोकसभा चुनाव के दौरान बीजेपी के, 2015 में महागठबंधन जिसमें जेडीयू, आरजेडी इत्यादि दल थे। 2017 में उत्तर प्रदेश में कांग्रेस के लिए, 2018 में पटना विश्वविद्यालय छात्र संघ में जेडीयू के लिए, वाईएसआरसीपी के लिए जगन मोहन रेड्डी के लिए, पंजाब में कांग्रेस के कैप्टन अमरिंदर सिंह के लिए, दिल्ली में अरविंद केजरीवाल की पार्टी आप के लिए, पंजाब शिवसेना के लिए 2020 में, 2021 में बंगाल में टीएमसी और डीएम के लिए के लिए तमिलनाडु में इत्यादि।
बिहार पर्यावरण वन एवं जलवायु विभाग द्वारा हाल ही में लिए गए निर्णय। वन्य प्राणी के हमले में मारे जाने पर अब 10 लाख रुपए का मुआवजा दिया जाएगा। गंभीर चोट आने पर एक दशमलव चवालीस लाख रुपए तथा हल्की चोट पर चौबीस हजार रुपये का मुआवजा दिया जाएगा। पशु द्वारा फसल क्षति पर पचास हजार रुपये प्रति हेक्टेयर मुआवजा मिलेगा। अब घोड़परास द्वारा फसल क्षति पर भी मुआवजा दिया जाएगा। घोड़परास जंगली सुअर को मारने के लिए मारने की सीमा पाँच साल की वृद्धि की गई है। घोड़परास जंगली सुअर को मारने की समय सीमा में पाँच साल की वृद्धि की गई है। मुखिया ग्राम सभा में पचास घोड़परास तक मारने का फैसला ले सकते हैं। गुड़ प्रोत्साहन नीति एक अक्टूबर 2024 से गुड़ प्रोत्साहन नीति लागू किया गया। एक अक्टूबर 2024 से गुड़ प्रोत्साहन नीति लागू किया गया। विशेषताएं: राज्य के सभी 38 जिलों में गन्ने की खेती को बढ़ावा दिया जाएगा। उद्यमियों को योजना का लाभ देने के लिए कैन केयर सॉफ्टवेयर विकसित किया गया है। चीनी मिलों के हित को ध्यान में रखते हुए 15 किलोमीटर की दूरी पर ही गुड़ उद्योग लगाने की अनुमति दी जाएगी। इसमें 50 प्रतिशत तक अनुदान का प्रावधान है। पाँच करोड़ से अधिक निवेश करने वाले उद्यमियों को बैंक ब्याज पर 10 प्रतिशत अनुदान भी दिया जाएगा। नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क 2024 में बिहार का प्रदर्शन। बिहार के शिक्षा संस्थान का प्रदर्शन। बिहार के शिक्षा संस्थान का प्रदर्शन। श्रेणी संस्थान rank. Overall IIT Patna rank है 73, एम्स पटना का रैंक है 99, इंजीनियरिंग आईआईटी पटना का रैंक 34, नीट पटना का रैंक 55 है। प्रबंधन आईआईएम बोधगया का रैंक है 33। Pharmacy national institute of pharmaceutical education and research Hajipur का रैंक है 33।
Architecture and planning NIT Patna का रैंक है 27। Law Chanakya national law university Patna का रैंक है 31। Medical AIIMS Patna 26 rank है। Agriculture doctor Rajendra Prasad central agriculture university Samastipur rank है 36। नालंदा विश्वविद्यालय का नया परिसर। मार्च 2006 में बिहार राज्य विधानसभा के संयुक्त सत्र को संबोधित करते हुए भारत के पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने प्राचीन नालंदा विश्वविद्यालय के पुनरुद्धार का प्रस्ताव रखा था। भारत की संसद ने नालंदा विश्वविद्यालय अधिनियम 2010 पारित किया और इसे राष्ट्रीय महत्व की संस्था का दर्जा दिया गया। इस प्रकार नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना हुई और 2017 से 2023 के दौरान नए परिसर में बुनियादी ढांचे का निर्माण किया गया। वास्तुकार पद्म विभूषण दिव्यगंत दिव्यगंत बी बी दोषी ने प्राचीन नालंदा की वास्तु को दर्शाते हुए पर्यावरण के अनुकूल वास्तुकला को डिजाइन किया, जबकि विश्व मानकों से मेल खाने वाली सभी आधुनिक सुविधाओं को एकीकृत किया। यह एक बड़ा कार्बन फुटप्रिंट मुक्त नेट जीरो कैंपस है, जो कई एकड़ में हरियाली और 100 एकड़ में फैले जल निकायों में फैला है, जो वास्तव में सीखने का निवास है। पूरा विश्वविद्यालय 455 एकड़ में फैला है। पूरा विश्वविद्यालय 455 एकड़ में फैला है। नालंदा विश्वविद्यालय के नए परिसर का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 19 जून 2024 को राजगीर में किया जाएगा। इस विश्वविद्यालय के विजिटर भारत के राष्ट्रपति हैं। इस विश्वविद्यालय के विजिटर भारत के राष्ट्रपति हैं। कुलाधिपति प्रोफेसर अरविंद पनगारिया। कुलाधिपति हैं प्रोफेसर अरविंद पनगारिया। अंतरिम कुलपति हैं प्रोफेसर अजय अभय कुमार सिंह। अंतरिम कुलपति हैं प्रोफेसर अभय कुमार सिंह।
मुख्यमंत्री अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति सिविल सेवा प्रोत्साहन योजना, लोक सेवा आयोग, रेलवे भर्ती बोर्ड इत्यादि द्वारा आयोजित पीटी परीक्षा में उत्तीर्ण छात्र छात्राओं को इस योजना के तहत प्रोत्साहन राशि। प्रतियोगी परीक्षा का नाम, प्रतियोगी परीक्षा आयोजित करने वाली संस्था, प्रोत्साहन राशि, सिविल सेवा परीक्षा, संघ लोक सेवा आयोग, नई दिल्ली, एक लाख रुपए प्रोत्साहन राशि। भारतीय अभियंत्रण सेवा, भारतीय आर्थिक सेवा, भारतीय सांख्यिकी सेवा, संघ लोक सेवा आयोग, नई दिल्ली, प्रोत्साहन राशि पचहत्तर हजार रुपये। संयुक्त रक्षा सेवा सी डी एस, केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो सी बी आई, केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल, संघ लोक सेवा आयोग, नई दिल्ली, पचास हजार प्रोत्साहन राशि। राष्ट्रीय रक्षा अकादमी एन डी ए एवं नौसेना अकादमी की प्रथम चरण लिखित परीक्षा उत्तीर्ण होने पर संघ लोक सेवा आयोग, नई दिल्ली, पचास हजार रुपये प्रोत्साहन राशि। बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित संयुक्त प्रारंभिक परीक्षा, बिहार न्यायिक सेवा की प्रारंभिक परीक्षा में उत्तीर्ण होने पर बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा पचास हजार रुपये प्रोत्साहन राशि। अन्य राज्यों द्वारा आयोजित राज्य सिविल सेवा संयुक्त प्रतियोगिता प्रारंभिक परीक्षा में उत्तीर्ण संबंधित राज्यों के राज्य लोक सेवा आयोग पचास हजार रुपये। आरबीआई ग्रेड बी अधिकारी की प्रारंभिक परीक्षा एसबीआई एवं अन्य अनुसूचित व्यावसायिक बैंकों में प्रोबेशनरी ऑफिसर की प्रारंभिक परीक्षा एलआईसी सहायक प्रशासनिक अधिकारी की प्रारंभिक परीक्षा में उत्तीर्ण आरबीआई, एसबीआई, आईबीपीएस, एलआईसी तीस हजार रुपये प्रोत्साहन राशि। संयुक्त स्नातक स्तरीय प्रारंभिक परीक्षा केंद्रीय कर्मचारी चयन आयोग, नई दिल्ली, तीस हजार रुपये। विभिन्न रेलवे भर्ती बोर्ड के द्वारा आयोजित परीक्षा तकनीकी एवं स्नातक प्रारंभिक परीक्षा में उत्तीर्ण होने पर संबंधित रेलवे भर्ती बोर्ड तीस हजार रुपये प्रोत्साहन राशि दी जाएगी।
स्मार्ट प्रीपेड मीटर चर्चा में रहे स्मार्ट प्रीपेड मीटर ऊर्जा विभाग बिहार सरकार द्वारा सभी घरों में निःशुल्क लगाया जा रहा है। स्मार्ट प्रीपेड मीटर के फायदे: ऑनलाइन रिचार्ज करने पर तीन प्रतिशत की विशेष छूट दी जाती है। यदि उपभोक्ता के खाते में दो हज़ार रुपये से अधिक राशि लगातार रहता है तो ब्याज मिलता है। खाते में तीन महीने तक रखने पर बैंक दर से ब्याज दिया जाता है। तीन से छः महीने तक रखने पर बैंक दर प्लस जीरो दशमलव पच्चीस प्रतिशत दर से ब्याज दिया जाता है। छः माह से अधिक समय तक रखने पर बैंक दर दस प्लस जीरो दशमलव पचास प्रतिशत, बैंक दर प्लस जीरो दशमलव पचास प्रतिशत की दर से ब्याज दिया जाता है। स्मार्ट प्रीपेड मीटर और सामान्य मीटर की दर एक जैसी है। अनुदान आधारित सूर्य घर बिजली मुफ्त योजना में स्मार्ट मीटर नेट मीटरिंग का काम करता है। घर बैठे सुविधा ऐप से सुविधाओं का लाभ उठाया जा सकता है। इस ऐप पर दैनिक खपत की सही सही जानकारी मिलती रहती है। राशि शून्य होने पर उपभोक्ता को एसएमएस कॉल के जरिए जानकारी दी जाती है। राशि शून्य होने पर उपभोक्ता को एसएमएस कॉल के जरिए जानकारी दी जाती है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। क्लास अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, थैंक यू.